बेंगलुरु में विराट कोहली के पब one8 Commune पर देर रात तक तेज आवाज में म्यूजिक बजाने के आरोप में एफआईआर दर्ज की गई है। यह पब एमजी रोड पर स्थित है और हाल ही में दिसंबर 2023 में खोला गया था। डीजीपी सेंट्रल के अनुसार पब सोमवार देर रात डेढ़ बजे तक खुला था, जबकि बेंगलुरु में पब को रात एक बजे तक ही खोलने की अनुमति है। इसके अलावा तीन चार अन्य पब्स के खिलाफ भी केस दर्ज किया गया है। विराट कोहली के one8 Commune की दिल्ली, मुंबई, पुणे और कोलकाता में भी अन्य शाखाएं हैं। विराट ने एक इंटरव्यू में कहा था कि बेंगलुरु उनका फेवरेट शहर है, इसलिए उन्होंने यहां पर ब्रांच खोली है। पिछले साल one8 की मुंबई ब्रांच विवादों में रही थी, जब तमिलनाडु के एक व्यक्ति ने आरोप लगाया था कि उसे वेस्टी यानी कि धोती पहनने के कारण पब में एंट्री नहीं दी गई थी। विराट कोहली सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव होते हैं और इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट के लिए आठ से नौ करोड़ रुपए चार्ज करते हैं, जबकि ट्विटर पर प्रति पोस्ट के दो से तीन करोड़ रुपए लेते हैं। कोहली के इंस्टाग्राम पर 27 करोड़ से ज्यादा फॉलोअर्स है, जिससे वे इंस्टाग्राम पर इतने ज्यादा फॉलोअर्स वाले पहले एशियाई है। विराट 28 से अधिक ब्रांड्स का विज्ञापन करते हैं और ब्रांड एंडोर्समेंट के सालाना करोड़ों रुपए कमाते हैं। वे कई स्टार्टअप्स में भी निवेश करते हैं, जिसमें blue tribe, universal sports सबीज, एमपीएल और स्पोर्ट्स कान्वो शामिल है। विराट कोहली की कुल संपत्ति 1 जून 2024 तक 1050 करोड़ रुपए से अधिक है। वे भारतीय क्रिकेट टीम में ए प्लस श्रेणी के खिलाड़ी हैं और बीसीसीआई से सालाना 7 करोड़ रुपए सैलरी पाते हैं। इसके अलावा आरसीबी ने विराट को 15 करोड़ रुपए सालाना सैलरी पर रिटेन किया है। विराट के मुंबई और गुरुग्राम में घर है, जिनकी कीमत 34 करोड़ से 80 करोड़ रुपए है। उनके पास 31 करोड़ रुपए की लग्जरी कारों का कलेक्शन है और हाल ही में उन्होंने अलीबाग में 20 करोड़ रुपए की दो संपत्तियां भी खरीदी है। Janta Darbar News में फिलहाल के लिए इतना ही। जल्द मिलेंगे और खबरों के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Janta Darbar News. मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।